Hello friend, welcome to my channel tech investment. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पे। आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं mi tv X Pro का बेस्ट equalizer साउंड सेटिंग क्या है। जी हाँ friend, what is the best equalizer sound setting of mi tv X Pro। जी हाँ फ्रेंड, ये जो पीछे आप ये देख पा रहे हैं ये mi tv का X Pro का 50 इंच का tv है। इसमें आप equalizer सेटिंग बेटर साउंड के लिए आप कैसे कर सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे और उस equalizer साउंड सेटिंग से आप इच्छा अनुसार बेस भी आप इंक्रीज कर सकते हैं, treble भी इंक्रीज कर सकते हैं और किस सेटिंग से क्या होता है इसके बारे में भी इस वीडियो में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो पे बने रहिएगा और वीडियो पूरा लास्ट तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए चलते हैं और देखते हैं कि mi tv X Pro का बेस्ट equalizer साउंड सेटिंग क्या है। तो चलिए चलते हैं। तो फ्रेंड, जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं mi tv X Pro है। इसके लिए आपको राइट हैंड साइड में ये सेटिंग में आ जाना है। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे आपको डिस्प्ले एंड साउंड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे साउंड पे क्लिक करना है। साउंड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको कस्टम पे जाना है। कस्टम पे जाने के बाद आपको equalizer डिटेल, जी हाँ फ्रेंड, equalizer डिटेल यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आप देख पा रहे हैं ये 100 hertz to 150 hertz, 600 hertz, 1.0 kilo hertz, 2.5 kilo hertz, 6.0 kilo hertz और 12.0 किलो हर्ट्ज यहाँ पे शो हो रहा है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आप जो भी साउंड होता है, एक बेसिक वे में हम आपको बताते हैं कि बेस, मिडिल और treble सेक्शन होता है। तीन सेक्शन होते हैं यहाँ फ्रेंड्स, और इसका कोई फिक्स डिफिनेशन नहीं है, but bass account for frequencies between 20 and 300 hertz. यहाँ फ्रेंड्स 20 से 300 हर्ट्ज तक आप इसको आप इंक्रीज करेंगे तो बेस इंक्रीज होगा। जी हाँ friends, mid is 300 hertz to four hertz, four kilo hertz, four kilo hertz तक मिड होता है और 4 किलो हर्ट्ज से जितने भी ज़्यादा आपको फ्रीक्वेंसी देखने को मिलेगा वो treble आप बढ़ाएंगे तो treble इंक्रीज होगा और घटाएंगे तो treble घटेगा। अब इन द सेंस मतलब यहाँ पे mi tv X Pro में यहाँ पे 100 और 250 है, तो 100 और 250 को आप बढ़ाएंगे तो ये बेस इंक्रीज होगा। यहाँ फ्रेंड्स उसके बाद आप 600 हर्ट्ज, 1.0, 2.5 किलो हर्ट्ज यहाँ तक आप बढ़ाएंगे तो मिड इंक्रीज होगा और 6 और 12 किलो हर्ट्ज को आप बढ़ाएंगे तो Treble इंक्रीज होगा, घटाएंगे तो घटेगा। जनरल सी बात है। तो फ्रेंड्स अब आप अपने टेस्ट के अनुसार, जैसे कि आपको डायलॉग बहुत अच्छा सुनाई देना चाहिए, जो भी मूवी के डायलॉग होते हैं और बैकग्राउंड जो म्यूज़िक चलता है वो थोड़ा सा लो सुनाई दे, उसके लिए आपको यहाँ पे 100 और 250 को थोड़ा सा कम रखना है और यहाँ पे Treble को बढ़ा देना है। मिड अपने इच्छा अनुसार आप रख सकते हैं। एक जनरल आपको आप अपने हिसाब से अपने तरीके से भी इसको सेटिंग कर सकते हैं। यहाँ फ्रेंड्स ये MI TV X Pro है, इसमें 40 वाट का स्पीकर है, पावरफुल स्पीकर है, डॉल्बी एटमॉस को सपोर्ट करता है। यहाँ पे आप 100 हर्ट्ज को आप 5 6 रख सकते हैं। हमने 5 किया है, 250 को हमने 3 कर दिया है और 600 हर्ट्ज को आप ये मिड जो है यहाँ, यहाँ से आप इंक्रीज करिएगा तो मिड जो होता है वो आपको इंक्रीज और डिक्रीज होगा। तो यहाँ पे आप, यहाँ पे आप 3 टू 4 कर दीजिए। 1.0 को हमने 1 ही रखा है और 2.5 को हमने 4 करना है और 6.0 किलो हर्ट्ज को आप 5 टू 6 से रख सकते हैं और 12.0 किलो हर्ट्ज को ये हमने 8 किया है, यहाँ पे आप 7 भी कर सकते हैं। बेस Treble जो है इंक्रीज होगा। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं, 100 hertz 5, 250 hertz 3, 600 hertz 4, 1.0 hertz 1, 2.5 hertz kilo hertz 4 और 6.0 किलो हर्ट्ज को हमने 5 और 12.0 किलो हर्ट्ज को 7 किया है। तो आप अपने इच्छा अनुसार इसको चेंज कर सकते हैं, अपने टेस्ट के अनुसार इसको आप बदल सकते हैं। बाकी आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको MI TV X Pro का ये equalizer सेटिंग कैसा लगा। या फ्रेंड्स अब ये MI TV X Pro में ही नहीं, आप किसी भी tv में इसको अप्लाई कर सकते हैं। और जैसा कि हमने बताया, अगर यहाँ पे कुछ डिफरेंस है equalizer सेटिंग में और 20 टू 300 हर्ट्ज जो है आपको बेस इंक्रीज होगा, बढ़ाएंगे तो मिड जो है 300 हर्ट्ज से 4 किलो हर्ट्ज और 4 किलो हर्ट्ज से जितने भी ज़्यादा हैं वो, वो आप इंक्रीज़ करेंगे तो Treble इंक्रीज़ होगा। तो सिंपल सा ये फिनोमेना है, आप इस तरह से equalizer सेटिंग कर सकते हैं। I hope friends आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो please tech and investment channel को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, लाइक शेयर जरूर करिएगा। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय।